Welcome to our channel Law Kaksha. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं privity of contract. Privity of contract होता क्या है? देखिए शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ जाता है पाँच नंबर के मार्क्स में, और ये कई बार एक्सप्लेनेशन में भी आ जाता है, लाइक फिफ्टीन मार्क्स में या ट्वेंटी मार्क्स में भी आ जाता है। डिस्कस करते हैं PRIVITY OF CONTRACT होता क्या है। As per this rule only parties to a contract can sue each other. Means parties ही एक दूसरे पे केस कर सकती हैं, कोई थर्ड पार्टी नहीं कर सकती। लाइक मेरा ए पर्सन से एग्रीमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो अगर हमारा कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच होता है या कोई भी चीज़ होती है उसके बीच में, तो ए मेरे पे स्यू कर सकता है, मैं उस पे स्यू कर सकता हूँ। कोई भी other person like C D हम पे केस नहीं कर सकते, हम दोनों ही एक दूसरे पे केस कर सकते हैं। यही PRIVITY OF CONTRACT का मतलब है। इसे आइए देखते हैं एक केस के थ्रू से, ये बहुत अच्छा केस है। Arising advertising bureau versus city Devraj. A circus owner Balkrishna placed order with the plaintiff to make advertisement of circus. Means क्या था, जो एडवर्टाइजिंग ब्यूरो कंपनी है उसमें जो बालकृष्ण थे, बालकृष्ण कौन थे? सर्कस के ओनर। उन्होंने क्या कहा, एडवर्टाइजिंग ब्यूरो से उनका कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि आप क्या करिए, एडवर्टाइजमेंट करिए हमारे सर्कस का। आई होप सो क्लियर हो रहा होगा। But the advertisement did not make any agreement with the financer of the circus. बगैर जो ब्यूरो थी एडवर्टाइजिंग ब्यूरो, उसने कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं करा था किसके साथ, फाइनेंसर ऑफ द सर्कस के साथ। He sue financer for the recovering his dues. किसी सर्कमस्टांसेस की वजह से कॉन्ट्रैक्ट टूट गया, वो सर्कस का एडवर्टाइजमेंट नहीं करवाया उन्होंने, तो क्या ब्यूरो कंपनी ने किस पे कर दिया केस, फाइनेंसर पे। तो इसमें कोर्ट ने डिसाइड करा, सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड करा financer is not the party according to the privity of contract. Court, supreme court ने क्या डिसीजन दिया कि जो हमारा फाइनेंसर है वो पार्टी नहीं है कॉन्ट्रैक्ट की, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट किसके बीच में हुआ था, बालकृष्ण कौन थे, ऑनर, और उनका किसके साथ हुआ था, एडवर्टाइजिंग ब्यूरो के साथ। तो वहाँ जो फाइनेंसर था वो पार्टी नहीं था, तो इसलिए वो लाइबल नहीं होगा। ठीक है, come to the next slide. अब आते हैं एक्सेप्शंस। अब एक्सेप्शन वर्ड कई बार जो हिंदी मीडियम्स होते हैं उन्हें समझ नहीं आता है एक्सेप्शन वर्ड होता क्या है सर। एक्सेप्शन क्या है, जैसे PRIVITY OF CONTRACT क्या था कि जो दो पार्टीज हैं वही एक दूसरे पे केस कर सकती हैं, थर्ड पर्सन कोई भी केस नहीं कर सकता। इस पार्ट, इस जगह क्या होता है, एक्सेप्शन में क्या होता है, कुछ केसेस होते हैं, कुछ एक्सेप्शंस होती हैं जहाँ थर्ड पार्टी भी केस कर सकती है या थर्ड पार्टी भी उसका बेनिफिट ले सकती है, उन्हें हम चीज़ को कहते हैं exceptions. Exception of privity of contract था, इसलिए मैंने PRIVITY OF CONTRACT की वजह से समझा। एक्सेप्शन ये होता है कि जो चीज़ वैलिड ना हो, मतलब जो चीज़ कोई डिफाइंड हो उसके कुछ पार्ट्स हों जो हम कर सकते हैं यूज़ में। अब PRIVITY OF CONTRACT का मतलब आप समझ ही सकते हैं, टू पार्टीज जो एक दूसरे पर स्यू कर सकती हैं। एक्सेप्शन मतलब यहाँ आएगा कि अब तीसरा पर्सन भी स्यू कर सकता है, ये हमारे PRIVITY OF CONTRACT के एक्सेप्शन है। देखते हैं beneficiary of trust and beneficiary under of contract, मतलब कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हुआ टू पर्सन का, उसमें थर्ड पर्सन को बेनिफिट मिल जाएगा। कैसे मिल जाएगा, केस के थ्रू समझते हैं। देखिए केस के थ्रू आपको समझा रहा हूँ, मैंने हर वीडियोस में ज़्यादा से ज़्यादा इमेजेस डाली हैं। इमेजेस इसलिए डाली हैं कि तुम्हारे लिए एग्जाम टाइम में रिकॉल करने के लिए, या आप लोगों को मेरी चीज़ भूल गए सर ने क्या पढ़ाया, तो आप अपने नोट्स के स्क्रीनशॉट्स होंगे, मेरे पीडीएफ के स्क्रीनशॉट्स होंगे, या पीडीएफ आपने सेव कर रखी होगी, तो जाके तुरंत ऐसी इमेजेस देखेंगे, समझ आ जाएगा। अब इस इमेज से क्या समझ आ रहा है, बिल्डिंग है, कोई होटल है, ऐसे होटल है और ये प्लेन, तो आपको केस याद आ जाएगा, कॉल्स मैटर बच्चे ईस्ट इंडिया होटल। इस केस में क्या था, जो जो जर्मन एयरलाइंस थी उसका कॉन्ट्रैक्ट था होटल ओबराय से। जर्मन जैसे आपने सुना हो, ईस्ट इंडिया लाइक आपने जेट जेट सुना हो या एयर इंडिया सुना हो, जैसे एयरलाइंस होती है, वैसे जर्मन एयरलाइंस का कॉन्ट्रैक्ट किसके साथ, होटल ओबराय के साथ। क्या कॉन्ट्रैक्ट था कि हमारे जो भी पायलट से जो भी मेंबर्स आएंगे वहाँ स्टे करेंगे। देखिए यहाँ लिख रखा है कि जो भी क्रू स्टाफ आएगा, मतलब कैबिन क्रू हो गया या एयर होस्टेस हो गई या पायलट हो गया, तो वो आपके होटल में, होटल ओबराय में ला के स्टे करेगा, ठीक। तो उसमें क्या हुआ, उसमें जो जर्मन में जो जर्मन एयरलाइंस का पायलट था, को पायलट, वो उसने स्टे करा उस होटल में। क्यों स्टे करा, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट किसके साथ था, होटल का कॉन्ट्रैक्ट किसके साथ था, हमारे जर्मन एयरलाइंस के साथ, कोई पायलट का कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, ठीक। तो उसने स्टे करा, तो उसमें क्या हुआ, वो बैडली इंजर्ड हो गया स्विमिंग पूल से। स्विमिंग पूल की वजह से वो बैडली इंजर्ड हो गया, मतलब उसे हार्म पहुंच गया, लाइक जो उसका को पायलट था वो इंजर्ड हो गया स्विमिंग पूल की। किसके स्विमिंग पूल की, होटल ओबराय के स्विमिंग पूल की। तो इसमें कोर्ट ने डिसाइडेड क्या करा कि जो कंपनसेशन के लिए वो लाइबल है। कैसे लाइबल हो गया कंपनसेशन के लिए, कॉन्ट्रैक्ट तो दोनों के बीच में था, hotel Oberoi and German airlines, but swimming pool की वजह से डैमेज किसे हो गया, को पायलट को। तो को पायलट इसमें लाइबल था कंपनसेट करने के लिए होटल ओबराय से, क्योंकि इन दोनों का कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, बट इस वाले केस में लाइबल था, तो इसलिए ही ये exception of privity of contract कहा जाता है, ठीक है। अब आते हैं beneficiary of family settlements, marriage settlements and family settlements in writing. Like क्या होता है, जो भी कोई फैमिली का सेटलमेंट हो जाता है उसमें हो जाता है बेनिफिशियरी, लाइक मेरे प्रॉपर्टी मेरे बच्चे को मिलेगी या किसी की प्रॉपर्टी किसी को मिलेगी, या कोई सेटलमेंट में, वाइफ सेटलमेंट में, तो यहाँ हमारा दूसरा पर्सन स्यू कर सकता है। लाइक जैसे मेरे फादर, लाइक फादर की प्रॉपर्टी है तो दोनों बेटा सू कर देते हैं, क्योंकि एग्रीमेंट तो उन दोनों का हुआ था पार्टीज के बीच में, बट यहाँ स्यू केस हो जाता है, ठीक है। Come to the next slide. When a person acknowledgement receipt of money and confirms that will pay the liability, he will be bounded by his acknowledgement. Means अगर मैंने किसी की गारंटी ले ली, ए पर्सन ने एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, ए पर्सन ने मार्केट से पैसा उठा लिया, मैं मार्केट में उसने कहा कि उसकी गारंटी कौन देगा, मैंने कह दिया कि मैं उसका गारंटर हूँ। मीन्स अगर उस बंदे ने पैसा पे नहीं करा तो मैं पे करूंगा, तो इस जगह मैंने खुद लाइबिलिटी उसकी कर ली, मैंने उसकी खुद लाइबिलिटी ले ली, तो इस जगह क्या हो गया, आपका एक्सेप्शन हो गया PRIVITY OF CONTRACT, क्योंकि वो पर्सन्स मेरे ऊपर भी केस कर सकेंगे क्योंकि थर्ड पार्टी ने गारंटी ली थी, ठीक। अब आते हैं in all contract handle through the agents and agents and principals, like L I C agents होते हैं वहां भी होते हैं, क्योंकि हमें एजेंट हमारा कॉन्ट्रैक्ट किसके साथ होता है, एलआईसी के साथ, बट उसमें जो एजेंट्स होता है उनके थ्रू होता है, तो यहाँ भी थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट होता है। अब आते हैं assignee of interest rights, for example assignee of the insurance policy. Assignee of insurance policy like आपने सुना हो, अगर जैसे मेरा हो गया, मैंने कोई क्लेम ले रखा है या कोई मेरा प्रीमियम हो गया या मेरी कोई एफडी हो गई किसी एग्रीमेंट किसी बैंक के साथ, तो मैंने लिखा, मैंने नॉमिनी सुना होगा आपने। नॉमिनी वर्ड क्या होता है, लाइक अगर मेरी डेथ हो गई तो मेरी वाइफ को मिल जाए या मेरे मदर को मिल जाए, मेरे फादर को मिल जाए, मेरे सन को मिल जाए मेरा पैसा, तो ये होते हैं नॉमिनी। इसमें भी थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट हो गया। कॉन्ट्रैक्ट हम दोनों के बीच में था, लाइक किसी भी बैंक के साथ और मेरा कॉन्ट्रैक्ट था, बट बेनिफिट किसे मिल जाता है कि मेरे पार्टी, मतलब लाइक मेरे सन को मिल गया या मेरे फादर को मिल गया, मेरे मदर को मिल गया, जो भी मैंने नॉमिनी लिखा होगा, ठीक। अब आते हैं previous agreements connected with the land, like previous agreement connected with the land. जैसे को आपने सुना हो कि कोई पार्टी लैंड देती जा रही है, लाइक इसमें एग्जांपल भी दे रखा मैंने, new owner will be allowed by such agreement, for example मेला। जैसे आपने सुना हो कि रामलीला मेला या रामलीला इस ग्राउंड, ये रामलीला ग्राउंड नाम रख देते हैं कि हाँ बहुत सालों से रामलीला हो रही है, अगर वो लैंड किसी और ने परचेज कर दी तो वो भी लायबल होगा उस एग्रीमेंट के लिए, क्योंकि ये बहुत टाइम से एग्रीमेंट होते जा रहे हैं, तो वो न्यू एग्रीमेंट में आप वो लाइबल होगा। होप सो आपको ये समझ ली, आपको ये टॉपिक PRIVITY OF CONTRACT समझ आया हो। अगर कोई डाउट्स हैं तो मुझे DM करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें कि कुछ मेरी वीडियोज़ में उन्हें भी ईजिली अंडरस्टूड हो। Thank you so much.